मेरे प्यारे देश वाच्यों नमस्कार आज मन की बात के एक और एपिसोड के जरिये हमें एक साथ जूड रहे हैं ये 2022 की पहली मन की बात है आज हम फिर ऐसी चर्चाओं को आगे बढ़ाएंगे जो हमारे देश और देश वाच्यों की सकारात्मक प्रेणाओं और सामुहिक प्रयासों से जुड़ी होती है आज हमारे पुझ्य बापू महत्मा गांदी जी की पुन्यतिती भी है तीस जन्वरी का ये दिन हमें बापू की शिक्षाओं की याद दिलाता है अभी कुछ दिन पहले ही हमने गणतंत्र दीवस भी मनाया दिल्ली में राजपत पर हमने दे देखा होगा अब गंतंत्र दिवस समारो तेईस जन्वरी यानि नेता जी सुभाद संद्र बोश की जन्मजनती से सुरू होगा और तीस जन्वरी तक यानि गांदी जी की पुन्यतिती तक चलेगा इंडिया गेट पर नेता जी की डिजिटल प्रतिमा भी स्थापित की देश के हर कोने से आनंद की जो लहर उठी हर देशवासी ने जिस प्रकार की भावनाय प्रगट की उसे हम कभी भूल नहीं सकते हैं साथियों आजहदी के अमरुत महोत्सों में देश इन प्रयासों के जरिये अपने राष्ट्रिय प्रतिकों को पुनर प्रतिश्थित कर रहा है हम ने देखा कि इंडिया गेट के समीप अमर जवान जोती और पांस में ही नेश्टनल वॉर मेमोरियल पर प्रज्वलि जोती को एक किया गया इस भावक अवसर पर कितने ही देश-वास्यों और शहीत परिवारों की आखों में आँसू थे नेशनल वार मेमोरियल में आजहती के बात से सहीद हुए देश के सभी जाबाजों के नाम अंकित किये गए हैं मुझे सेना के कुछ पुर्व जवानों ने पत्र लिकर कहा है कि शहीदों की स्मृति के सामने प्रजवलिद हो रही अमर जवान जोती शहीदों की अमरता का प्रतीक है सच में अमर जवान जोती की ही तरह हमारे शहीद उनकी प्रेणा और उनकी योगदान भी अमर है मैं आप सभी से कहूँगा जब भी अवसर मिले नेशनल वार मेमोरियल जरूर जाएं अपने परिवार और बच्चों को भी जरूर ले जाएं यहां आपको एक अलग उर्जा और प्रेणा का अनुभव होगा चाहिए अमरित महोच सव के इन आयोजनों के बीच देश में कई महतों को राष्ट्रिय पुरसकार भी दिये गए एक है प्रधान मंत्री राष्ट्रिय बाल पुरसकार यह पुरसकार उन बच्चों को मिले चिन्नोंने छोटी सी उम्र में सासीक और प्रेणादाई काम किये है हम सब को अपने घरों में इन बच्चों के बारे में जुरूर बताना चाहिए इन से हमारे बच्चों को भी प्रेणा मिलेगी और उनके भीतर देश का नाम रोशन करने का उत्सा जगेगा देश में अभी पद्म सम्मान की भी गोश्णा हुई है पद्म पुरसकार पाने वाले में कई ऐसे नाम भी है जिनके भारे में बहुत कम लोग जानते हैं यह हमारे देश के अंसंग हिरोज है जिनोंने साधारन परिस्थित्यों में असाधान काम किये हैं जैसे कि उत्राखन की बसंती देवी जी को पदमस्री से सम्मानित किया गया है। बसंती देवी ने अपना पूरा जीवन संगर्षों के बीच जीया। कम उम्र में ही उनके पती का नीधन हो गया था। और वो एक आस्रम में रहने लगी। यहां रहकर उन्होंने नदी को बचाने के लिए संगर्ष किया और परियावरन के लिए असाथारन योगदान दिया। उन्होंने महिलाओं के श्रसक्ति करण के लिए भी काफी काम किया है। इसी तरह मनिपूर की 77 साल की लोरेंबं बिनो देवी दसकों से मनिपूर की लीबा टेक्स्टाइल आर्ट का सवरक्षन कर रही है। उन्हें भी पदमसरी से सम्मानित किया गया है। मद्यप्रदेश के अर्धून सी को बैगा आदिवा से नृत्ति की कला को पहचान दिलाने के लिए पदमसम्मान मिला है। पदमसम्मान पाने वाले एक और व्यक्ति हैं स्रिमान अमाई महालिंगा नाइक। एक किसान है और करनाटका के रहने वाले हैं। इने कुछ लोग टननमेन भी कहते हैं। उन्होंने खेती में ऐसे ऐसो इनोवेशन किये हैं जिने देखकर कोई भी हैरान रहे जाए। इनके प्रयासों का बहुत बड़ा लाप छोटे किसानों को हो रहा है। ऐसे और भी कई अनसंग हीरोज हैं जिने देश ने उनके योगदान के लिए सम्मानित किया है। आप जरूर इनके बारे में जानने की कोशिश करिए। इनसे हमें जीवन में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मेरे प्यारे देश वासियों, अमरित महोत्सव पर आप सब साथे मुझे धेरों पत्र और मैसेज भेजते हैं। कई सुझाव भी देते हैं। इसी स्रंखला में कुछ ऐसा हुआ है जो मेरे लिए अविस्मानिया है। मुझे एक करोड से जादा बच्चों ने अपने मन की बात पोषकार के जरिये लिख कर भीजी हैं। ये एक करोड पोषकार देश के अलग-अलग हिस्सों से आये हैं, विदेत से भी आये हैं। समय निकालकर इन में से काफी पोषकार को मैंने पढ़ने का प्रयास किया है। इन पोषकार में इस बात के दर्शन होते हैं कि देश के भविश्य के लिए हमारी नई पीडी की सोच कितनी व्यापक और कितनी बड़ी है। मैंने मन की बात के सोताओं के लिए कुछ पोषकार छांटे हैं जिने मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। ABP News आपको रखे आगे।